जय हिंद बेटा, गुड इवनिंग सभी लोगों को, कैसे हैं आप सभी लोग? जय हिंद मिस्टर सुभाष, पल्लवी, प्रियांशी, जय हिंद। Am I audible properly? Confirm कर दो भैया सारे बच्चे फटाफट से। सबसे पहले तो लाइव आ जाओ, जिन्होंने लाइक नहीं किया लाइक जरूर कर देना, शेयर भी कर देना। आज के सेशन में जो फिजिक्स के बचे हुए पीवाईक्यूज थे वो हम लोग करने वाले हैं। अच्छा, बहुत सारे लोग बोल रहे थे सर एक क्वेश्चन में 4 से 5 ही क्वेश्चन मिलते हैं, क्या इसके अलावा और भी क्वेश्चन बनते हैं? बस जितना मैं आपसे बोलता जा रहा हूँ, जितने आपसे क्वेश्चन करवाते जा रहा हूँ, उतने क्वेश्चन आप 100% सिक्योर करके रखो, उनमें से ही कहीं ना कहीं से आपसे क्वेश्चन बनाएगा। उसके अगल बगल से और जितने भी आपको क्वेश्चन मिल रहे हैं वो क्वेश्चन जरूर मुझे भेजें ताकि मैं आपको वो लाइव क्लासेस में बेटा करा सकूँ। कोशिश मेरी यही रहती है कि जितने भी पीवाईक्यूज है बेटा हर एक पीवाईक्यूज को आप तो कवर करवा दूँ। ओके, सत्यम, नितिन, अमित, दीवाराज ठाकुर, प्रियांशी, पल्लवी, सुभाष, जय हिंद बेटा, जय हिंद। फटाफट से जल्दी से कंफर्म कर दो, मेरी आवाज आ रही है एकदम प्रॉपर? अगर आ रही है तो अब आपके सामने सेशन में स्टार्ट करने वाला हूँ, और अगर सब कुछ एकदम क्लियर हो मेरे भाई तो फटाफट से थंब कर दो और लाइक का बटन जरूर दबा देना ताकि मुझे पता चल जाए भैया सारे के सारे अटेंडेंस लगाने के लिए आ गए हैं। ओके, जल्दी से फटाफट से बताओ भाई। ओके चलो, जय श्री राम, राधे राधे भैया। चलो आज के सेशन का पहला क्वेश्चन ये रहा बेटा, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, जबरदस्त क्वेश्चन है और एकदम शानदार क्वेश्चन के साथ शुरुआत करेंगे आज के सेशन की। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या लिखा हुआ है बेटा? लिखा है what is the normal temperature of our body. हमारे बॉडी का सामान्य तापमान कितना होता है? जल्दी से बता दो। अभी तक आपने जो तापमान पढ़ा होगा डिग्री फ़ारेनहाइट में पढ़ा होगा, डिग्री सेल्सियस में पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं वो केल्विन में दिए गए हैं। अब आपको केल्विन में बताना है कि हमारे बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो कितने केल्विन होता है। ऑप्शन नंबर ए में 310 केल्विन, 210 केल्विन, 410 केल्विन और 340 केल्विन। फटाफट से बता दो बच्चे। देखो पहला ही आंसर आना स्टार्ट हुआ, मुझे लगता है कि वो आंसर शायद सीधा सीधा गलत दिया है आपने। सत्यम, राजवीर, विशाल, ओके, सचिन, सतीश, राजवीर, नितिन, फटाफट से बताना बेटा। देखो अगर हम अपने बॉडी की बात करें कि सर हमारे बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है, बॉडी का सामान्य ताप होता है वो 37 डिग्री सेल्सियस, ये सेल्सियस में है। अगर मैं बेटा फ़ारेनहाइट में बात करूं तो लगभग कितना होता है, अंठानवे दशमलव छः, अंठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट होता है। और अगर इसी को मैं केल्विन में कन्वर्ट करता हूं तो लगभग 310 केल्विन आता है। कितना आता है बेटा? 310 केल्विन आता है। अगर आप कोई और बुक पढ़ोगे तो बेटा वहां पर ये अंठानवे दशमलव चार केल्विन भी, सॉरी फ़ारेनहाइट भी लिखा आता है। हालांकि जब मैं इस वाली वैल्यू को किसमें चेंज करता हूँ, 37 डिग्री सेल्सियस में चेंज करता हूँ तो 37 नहीं आता, 36 98.84 के करीब आता है, ये वैल्यू आती है। इस वजह से मैं ये वैल्यू ना लिख के क्या लिखता हूँ, अंठानवे दशमलव छह लिखता हूँ। तो एक बात तो अपने को ये याद रखना है कि हमारे बॉडी का टेम्परेचर अगर डिग्री सेल्सियस में पूछे तो 37 डिग्री सेल्सियस, अगर फ़ारेनहाइट में पूछे तो 98.6 फ़ारेनहाइट, और अगर केल्विन में पूछे तो बच्चा आपको बताना है 310 केल्विन। फटाफट से यहाँ तक चीजें क्लियर है। अब मैं चलता हूँ वो क्वेश्चन पे जो अगल बगल से आपसे बना सकता है इस क्वेश्चन से रिलेटेड। देखो पहला आपसे बना सकता है कि किस टेम्परेचर पे डिग्री सेल्सियस की वैल्यू और डिग्री फ़ारेनहाइट की वैल्यू बेटा इक्वल हो जाती है। फटाफट से जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ। अगर आपने कल की क्लास देखी होगी तो ये क्वेश्चन मैंने कल भी कराया था कि किस टेम्परेचर पे डिग्री सेल्सियस और डिग्री फ़ारेनहाइट की वैल्यू इक्वल होती है। ठीक है, माइनस चालीस पे, बिल्कुल सही बात है। माइनस जो चालीस डिग्री का टेम्परेचर होता है, चाहे आप इसको डिग्री सेल्सियस बोल दो चाहे डिग्री फ़ारेनहाइट बोल दो, बोथ आर इक्वल. क्लियर है। टेम्परेचर किसके द्वारा मापा जाता है बच्चा, आपको ऑलरेडी पता है कि टेम्परेचर थर्मोमीटर के द्वारा मापा जाता है। यहाँ तक मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई दिक्कत होगी। और थर्मोमीटर में कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि भाई थर्मोमीटर में कौन सी मेटल का उपयोग किया जाता है, तो पारा का उपयोग किया जाता है, यानी कि मरकरी। किसका उपयोग किया जाता है? पारा का उपयोग किया जाता है, मरकरी का। और मरकरी का मेल्टिंग पॉइंट उस बार पूछा था कि सर मरकरी का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, माइनस अड़तीस पॉइंट एट थ्री ऐसा कुछ डिग्री सेल्सियस होता है। बेटा ये जरूर याद रखे रहना, क्योंकि क्वेश्चन ये भी बनाता है कि पारा का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, माइनस अड़तीस दशमलव एट थ्री। अगर एट थ्री भी याद नहीं रहता तो माइनस अड़तीस तो आप ऐसे याद ही रख लो कि माइनस अड़तीस डिग्री सेल्सियस होता है। यही कारण होता है कि जो सियाचिन वगैरह होता है, सियाचिन में तो माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस क्या रहता है टेम्परेचर, तो वहां तो ये थर्मामीटर में जो पारा उपयोग होता है वो तो क्या हो जाएगा, काम ही नहीं करेगा। तब फिर वहां पर कौन सा थर्मामीटर का उपयोग किया जाता है, एल्कोहल थर्मामीटर का उपयोग किया जाता है। क्लियर है भाई? चले नेक्स्ट। चलो बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विद इन टेन सेकेंड में आपको आंसर लगाना है। What is the speed of sound in air? हवा में साउंड की कितनी स्पीड होगी वो बताना बच्चे। तीन सौ उनतीस मीटर प्रति सेकंड, तीन सौ इकतीस मीटर प्रति सेकंड, दो सौ इकतीस मीटर प्रति सेकंड और तीन सौ मीटर प्रति सेकंड। आपको कहां पर बताना है बेटा, साउंड की स्पीड बताना है, और साउंड की स्पीड बताना है किसमें, हवा में। और हवा बोले तो आप गैस भी देख लो। तो आपको तीनों चीजें याद होना चाहिए कि सर सॉलिड में यानी कि ठोस में साउंड की स्पीड कितनी होती है, हाँ जी बेटा ठोस में कितनी होती है, अच्छा फिर लिक्विड में कितनी होती है, लिक्विड यानी कि द्रव में कितनी होती है, और बेटा तीसरा अपने को गैस में। तीनों में से पूछा जाता है एग्जाम में कहीं से भी, तो बिल्कुल अपने को पूरे तरीके से तैयार रहना है। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए कि साउंड की स्पीड बताना है, हवा में जो साउंड होता है, ध्वनि होती है, कितनी स्पीड से गमन करती है।
ठीक है, 331, 331, 331 मीटर प्रति सेकंड, बिल्कुल सही बात है। और जिन्होंने 331 मीटर प्रति सेकंड लगाया बेटा उनका बिल्कुल परफेक्ट आंसर है। अब सुनो, इन तीनों का साथ में अपने को याद करके चलना है। अब इन तीनों का कैसे याद करोगे? अगर मैं सॉलिड की बात करूं तो सॉलिड में अप्रोक्सीमेटली 6000 मीटर प्रति सेकंड लगभग इतना लेके चलना है। अगर मैं पूछे लिक्विड में कितना होता है, फटाफट से कोई बच्चा है जो लिक्विड में स्पीड बता सकता है? अरे भाई जल्दी से बताओ कि लिक्विड में स्पीड कितनी होती है। लगभग 1500 यानी 1481 मीटर प्रति सेकंड, लगभग 1500 आप मान के चलोगे। गैस में या तो बेटा 331 मीटर प्रति सेकंड लिखा होगा, अगर ये नहीं होगा तो 343 मीटर प्रति सेकंड। इन दोनों में से जो भी टेम्परेचर के बेस पे लिखा होता है, दोनों में से कोई भी वैल्यू हो डेफिनेटली आप आंसर लगा के आओगे। ठीक है, ओके। योगेश, सूर्या, सुशील, कनिष्का, चलो राजवीर, बहुत बढ़िया, जबरदस्त आंसर था। तो भैया अभी लाइक में कमी आ रही है, जितने बच्चे लाइव हो उतने तो फटाफट से लाइक कर ही दो। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, चलो भाई बताओ जरा, which one is the best conductor of heat. Heat का सबसे अच्छा कंडक्टर बताना है, सबसे अच्छा चालक बताना है, क्या हो सकता है? किसमें ऊष्मा बहुत तेजी के साथ भाग सकती है? वाटर यानी पानी में, मरकरी यानी पारा में, लेदर यानी चमड़ा में, और प्लास्टिक यानी प्लास्टिक में। तो अब मुझे बता दो कि सबसे तेजी से ऊष्मा किसमें भागेगी बच्चे? बहुत जल्दबाजी में आंसर नहीं लगाना है, थोड़ा सा सोचना। डेली लाइफ के ये क्वेश्चन होते हैं जो हम कहीं ना कहीं करते हैं, कहीं ना कहीं देखते हैं, कहीं ना कहीं पढ़ते हैं, फिर भी हम इनमें गलती करके आते हैं। और यही बेसिक सी चीज मुझे आपकी कंप्लीट कराना है। अगर ये कंप्लीट करा दी ना, यकीनन आपसे अगर 10 क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसमें से 7 से 8 क्वेश्चन आप इजीली कर लोगे। ठीक है, देखो कुछ कुछ बच्चे लगा रहे हैं कि सर डी डी, अरे भाई प्लास्टिक में इतनी तेजी से नहीं भागती है, ये भागती है किसमें? मरकरी में, यानी कि ठीक पारा में। तो जिन्होंने पारा लगाया था उनका तो आंसर सही था, और पारे के अलावा जिन्होंने पानी लगाया वो तो सीधा सीधा गलत लगाया। और हद तो तब होगी, एक बच्चे ने तो प्लास्टिक भी लगा दिया। एक बच्चे ने क्या लगा दिया कि सर प्लास्टिक में बहुत तेजी से क्या भागेगी, ऊष्मा भागेगी। ठीक है, अब मुझे एक फटाफट से जब हीट से क्वेश्चन आ ही गया है बच्चे, तो मुझे हीट से एक क्वेश्चन बता दो फटाफट से कि उबलते हुए पानी से ज्यादा आपको गर्माहट फील होती है या भाप से ज्यादा जलन होती है? जल्दी से बताओ। मान लिया जाए कोई एक ऐसा व्यक्ति है जिसके ऊपर उबलता हुआ पानी डाल दिया और दूसरी तरफ उसको गैस से जलाया गया या वेपर से जला गया, भाप से जलाया गया, तो किससे ज्यादा जलन होगी? जल्दी से बताओ। भाप से होगी, एग्जैक्टली। क्यों होती है भाप से? क्योंकि उसमें लेटेंट हीट छुपी होती है, गुप्त ऊष्मा छुपी होती है। सही है। और ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है कि लेटेंट हीट क्या होती है, ऐसी ऊष्मा जो अपना काम तो करती है बट सामने टेम्परेचर में इंक्रीमेंट नहीं करती है, यानी कि उसका तापमान नहीं बढ़ेगा। आप भाप का तापमान देखोगे तो भी 100 डिग्री सेल्सियस और उबलते हुए पानी का तापमान देखोगे तो भी 100 डिग्री सेल्सियस। तो भाई ऐसा हुआ क्या था, उसमें हीट बढ़ी हुई थी। क्लियर है? बहुत सही।
अगला क्वेश्चन भाई साहब ये लिखा हुआ है, जल्दी से बताओ, an object gives maximum load, एक वस्तु अधिकतम भार देती है। हाँ जी भाई, an object gives maximum load, एक वस्तु अधिकतम भार देती है। ज्यादा भारी कहाँ पर होगी बेटा? पानी में होगी, वैक्यूम में होगी, एयर में होगी, या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताओ बच्चे कि एक जो वस्तु होगी उसका मैक्सिमम भार कहाँ पर होगा? पानी में होगा, निर्वात में होगा, वायु में होगा, या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताओ भाई। Option number B vacuum, exactly कहाँ पर होगा बच्चे? वैक्यूम में होगा। अच्छा, सही मायने में वैक्यूम में कोई भी गैसेस नहीं होती हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। वैक्यूम में कोई भी गैसेस नहीं होती है। चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा है, how is solar radiation measured, सौर विकिरण का मापन किसके द्वारा किया जाता है? चलो भाई, यूनिट और मेजरमेंट से हर बार दो क्वेश्चन बनेंगे, इस बार भी पॉसिबिलिटी है कि बिल्कुल दो क्वेश्चन आपसे बनेंगे मेजरमेंट से। तो जितने भी यूनिट ऑफ मेजरमेंट होती है सारी पढ़ के रखना, सारी पढ़ के रखना है। ओके बच्चे, तो चलो जल्दी से इसका बताओ आंसर क्या लिखा है। सौर विकिरण का मापन किसके द्वारा किया जाता है? हेक्टोमीटर के द्वारा, पायरोमीटर के द्वारा, बैरोमीटर के द्वारा या मैनोमीटर के द्वारा। बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, जबरदस्त क्वेश्चन है और बहुत जल्दबाजी में आंसर नहीं लगाना, पहले सोचो। अगर आपसे ऑप्शन नहीं आ रहा है तो इनको एलिमिनेट करो, और एक दो तो ऐसे होंगे जो तो बेटा डेफिनेटली आपसे क्या करते होंगे, बनते होंगे, ठीक है। हाँ जी, देखो बैरोमीटर का उपयोग तो वायुमंडलीय दबाव को मापने में, यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर मापने में, एटमॉस्फेरिक प्रेशर मापने में किया जाता है। तो भैया इसको तो हटा ही दो, ठीक है। अच्छा बेटा ये जो मैनोमीटर है इसका उपयोग किया जाता है जो पाइपलाइन होती है, पाइपलाइन में जो पानी कितनी तेजी के प्रेशर के साथ भाग रहा है उसको मापने के लिए। तो मैनोमीटर का उपयोग क्या किया जाता है, ये भी प्रेशर के लिए, लेकिन कौन सा pressure, pressure on the pipe या in the pipe, pressure in the pipe, pressure in the pipe. Clear है बेटा? तो दो तो ऑप्शन वैसे ही एलिमिनेट हो गए, मतलब ये भी नहीं हो सकता। अब आपके सामने बचा है दो, हेक्टोमीटर बचा है और पायरोमीटर बचा है। तो हेक्टोमीटर का उपयोग तो बेटा लेंथ के लिए किया जाता है, किसके लिए? लेंथ के लिए किया जाता है, लंबाई के लिए, तो ये भी हटा दो। तो हमारे सामने पे एक ही ऑप्शन बच रहा है बच्चे, पायरोमीटर। क्या बच रहा है? पायरोमीटर बच रहा है। बोलो क्लियर है? अरे भाई क्लियर है? जल्दी से, इतनी चीजें अगर क्लियर हो तो फिर मैं आगे की तरफ चलूं, एकदम बेसिक से पॉइंट थे। <laughs> चलो अच्छी बात है, अगला क्वेश्चन आ जाओ। ओ भाई ये क्या हो गया, एक मिनट एक मिनट एक मिनट बेटा, है ना।
चलो अगला क्वेश्चन आ जाओ बेटा, question number six, which metal wire is made in the heater. Heater में किस धातु का तार बना होता है, या हीटर में जो तार होता है किस धातु का बना होता है, फटाफट से बता दो भाई। हीटर सबने देखा हुआ, कुछ तो उपयोग भी करते होंगे, उसमें जो तार होता है बेटा वो किसका बना होता है ये बताना है आपको, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं मेरे भाई। देखो कुछ बच्चे, मधु जय हिंद बेटा, ओके, सूर्या, प्रियांशी, योगेश, प्रिया पवार, बिल्कुल योगेश, जबरदस्त बेटा। अच्छा कुछ बच्चे लगा रहे हैं कि सर तांबा, तांबे का नहीं किया जाता है, ये तो गलत हो जाएगा, नाइक्रोम का किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है? नाइक्रोम का किया जाता है। भैया ये तो तुम बिल्कुल सीधा सीधा गलत लगा रहे हो। और नाइक्रोम में कितनी चीजों का मिश्रण होता है तो बता देना, एक तो निकिल होता है और दूसरा क्रोमियम भी होता है। एक तो निकिल होता है और दूसरा क्रोमियम होता है, क्रोमियम। और बेटा इन दोनों के मिश्रण को, इन दोनों के मिश्रण को या मिक्सचर को क्या कहा जाता है? नाइक्रोम कहा जाता है। तो कभी अगर पूछा जाता है कि हीटर में कौन से तार का उपयोग किया जाता है, नाइक्रोम का उपयोग किया जाता है। तांबे से देखो, तांबे का एक तो सिंबल आपको याद रखना है कि बेटा कॉपर का क्या होता है, सीयू होता है। और इसका मेल्टिंग पॉइंट पूछा गया है उस बार कि सर तांबे का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, तो बता देना एक हजार पचासी डिग्री सेल्सियस होता है। सर आयरन का सिंबल क्या होता है? आयरन का होता है Fe। और आयरन का बच्चे अगर आपसे मेल्टिंग पॉइंट पूछा जाता है, जल्दी से बता दो कितना होता है। मैं आपको हिंट दे रहा हूं, लगभग पंद्रह सौ, लगभग पंद्रह सौ। अब पंद्रह सौ अड़तीस होता है, पंद्रह सौ सैंतीस होता है, पंद्रह सौ पैंतीस होता है, आपको बताना है कितना होता है। तो मेल्टिंग पॉइंट होता है पंद्रह सौ अड़तीस, ठीक है, कितना होता है? पंद्रह सौ अड़तीस डिग्री सेल्सियस होता है। अब लोहा से एक बहुत प्यारा क्वेश्चन बनता है और वो क्वेश्चन बेटा आपको क्या करना है, याद रखना है। देखो कौन सा, अगर मैं बोलूं कि लोहा को एक आपने नाम सुना होगा और अयस्क, तो आयरन पायराइट होता है इसका एक अयस्क, हालांकि होते तो चार पांच है, मैग्नेटाइट होता है, सेडेराइट होता है, वो अपन हटा देते हैं। जो आयरन पायराइट होता है ना, आयरन पायराइट को बेटा एक नाम दिया जाता है, इसको दिया जाता है नाम मूर्खों का सोना, लिख लेना फुलिश गोल्ड। क्या कहा जाता है बच्चा? फुलिश गोल्ड कहा जाता है, हिंदी में बोलेंगे मूर्खों का सोना। तो कभी-कभी पूछा जाता है कि मूर्खों का सोना किसे कहा जाता है, तो आप बताओगे। उस बार भी आप अगर ठीक-ठाक देखोगे ना पेपर, तो वहां भी एक शिफ्ट में पूछा गया था कि जो आयरन पायराइट होता है वो मूर्खों का सोना होता है। क्लियर है भाई? वो जिंक का होता है बेटा, जेड एन जिंक का होता है। ओके, तावे के नहीं। स्टील किससे मिलकर बना होता है? तो भैया एक तो होता है उसमें आयरन और दूसरा होता है बेटा कार्बन, एक आयरन और कार्बन। तो ये वो क्वेश्चन है जो यहाँ से पॉसिबल है कि आपसे पूछे जा सकते हैं। चलो भैया क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर कितने लोग लगा सकते हैं? क्वेश्चन नंबर सेवन का फटाफट से आंसर बताओ क्या होने वाला है। सर्वप्रथम मिसाइल को किसने बनाया था? अब फंस गए बेटा, हाँ जी बबलू जय हिंद बेटा। जल्दी से बताओ सर्वप्रथम मिसाइल बनाने वाले जे जे थॉम्सन थे, बर्नर थे, एडवर्ड टेलर थे, या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। सबसे पहली मिसाइल बनाने वाले वैज्ञानिक का नाम आपको बताना है कि कौन थे। ठीक है। <laughs> अच्छा देखो, जिन्होंने ए लगाया है कि बेटा जे जे थॉम्सन, इन्होंने तो भैया इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। इन्होंने किसकी खोज की थी? इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। लिख लो कहीं पर, electron discovered by J J Thomson. आगे आ जाओ सर, एडवर्ड टेलर। टेलर की बेटा स्पेलिंग गलत है, T E double L E R, ये वाले टेलर थे। और एडवर्ड टेलर ने क्या किया था? हाइड्रोजन बॉम्ब बनाया था। तो हाइड्रोजन बॉम्ब की खोज किसने की थी? तो हाइड्रोजन बम बनाने वाला था एडवर्ड टेलर। तो बच्चे एक ही बचा है ऑप्शन, कौन सा बचा था? वर्नर, वर्नर वॉन ब्रेन। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा था? बी वाला। क्लियर है, बहुत सही। टेलर साहब नहीं है, टेलर साहब ने क्या किया था दोस्त? हाइड्रोजन बॉम्ब बनाया हुआ था। देख लो अगला क्वेश्चन क्या है, गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? यानी by whom was the theory of gravity, theory of gravity given by, किसके द्वारा थ्योरी ऑफ ग्रेविटी दी गई थी? आइजैक न्यूटन के द्वारा, चार्ल्स बेबेज के द्वारा, अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा और जेम्स गॉसलिंग के द्वारा। और अगर किसी को इसका आंसर पता हो तो बेटा ये चारों साइंटिस्टों का नाम भी आपको पता होना चाहिए और कहीं ना कहीं आपने सुने होंगे। डेफिनेटली ये चारों के चारों क्या हुए होंगे बेटा, आपने सुने हुए होंगे। अब कई लोग फंस गए इसमें कि सर इसको क्या किया जाए, आंसर क्या लगाए। तो बेटा चार्ल्स बेबेज ने तो मॉडर्न कंप्यूटर की खोज की थी, यानी अगर आपसे मॉडर्न कंप्यूटर या न्यू जनरेशन के कंप्यूटर की डिस्कवरी की बात करें तो ये तो थे चार्ल्स बेबेज, हटा दो। आइंस्टीन ने क्या किया था? सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। आइंस्टीन ने, अल्बर्ट आइंस्टीन ने क्या किया था? सापेक्षता का सिद्धांत दिया था, तो इसको भी हटा देते हैं। इन्होंने क्या किया था बच्चे? इन्होंने दिया था सापेक्षता का सिद्धांत। तो सापेक्षता का सिद्धांत देने वाले थे भाई साहब अल्बर्ट आइंस्टीन, इसको भी हटा दो। जेम्स गॉसलिंग ने पता है क्या काम किया है? अगर तुमने बहुत ध्यान से कभी कंप्यूटर पढ़ा हो तो जो जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है ये देने वाला कौन था? गॉसलिंग था। कौन सा? तो इसको भी हटा दो। जो जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है ना, जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ये देने वाला कौन था? तो दोस्त ये देने वाला था गॉसलिंग साहब। इसको हटा देते, मतलब ये भी हट गया, तो बचा क्या था? न्यूटन साहब। बचा क्या था? न्यूटन साहब। सही है, ऑप्शन नंबर एक डेफिनेटली सही है, कोई डाउट नहीं इसमें। चलो नेक्स्ट आगे, अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, why made the hydrogen bomb. Hydrogen bomb किसने बनाया था? अब भी मैंने कुछ समय पहले बताया हाइड्रोजन बॉम्ब किसने डिस्कवर किया था, किसने बनाया था। पहला है एडवर्ड टेलर, दूसरा है सैमुअल, तीसरा है जे रॉबर्ट और चौथा है इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताओ हाइड्रोजन बॉम्ब, पहला हाइड्रोजन बॉम्ब बनाने वाला कौन था? अब भी मैंने कुछ समय पहले बताया, स्पेलिंग भी सुधरवाई थी, स्पेलिंग भी सुधरवाई थी। कौन से थे? टेलर साहब थे जिन्होंने पहला हाइड्रोजन बॉम्ब बनवाया था। और सुनो, यहाँ से एक दो क्वेश्चन और बनाता है कि सर सन की आउटर सरफेस पर सबसे ज्यादा पाई जाने वाला कौन सी गैस होती है? तो हाइड्रोजन ही लगा के आओगे। सूरज की सबसे बाहरी सतह पर अगर कोई गैस पाई जाती है सबसे ज्यादा तो वो कौन सी है? हाइड्रोजन है। कितना परसेंट? लगभग पचहत्तर परसेंट तक। और बाकी की बची हुई कौन सी होती है? हीलियम होती है। बाकी की बची हुई हीलियम होती है। ओके, चलो बहुत अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन आ जाओ भैया, क्या लिखा है, who was the inventor of scooter. Scooter के आविष्कारक कौन थे? देखो अगर आप गूगल करोगे तो जर्मनी में पहला स्कूटर जो बनाया गया था वो किसी अन्य साइंटिस्ट के द्वारा था, वो ऑप्शन में मैंने दिया ही नहीं है। वो बार-बार कंफ्यूज हो जाओ कि सर हमने तो दूसरा साइंटिस्ट पढ़ लिया, बट वो जर्मनी का था। मैं ओवरऑल वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ कि ओवरऑल वर्ल्ड में पहला स्कूटर बनाने वाला कौन था, पहला स्कूटर बनाने वाला कौन था? भाई साहब चैडविक साहब तो नहीं थे। क्यों नहीं थे चैडविक साहब? चैडविक साहब के बारे में अगर तुम लोग थोड़ा बहुत भी जानते हो तो चैडविक साहब ने कुछ किया था? जल्दी से बताओ। न्यूट्रॉन की खोज करने वाले कौन थे? चैडविक साहब थे। तो भैया इन्होंने तो न्यूट्रॉन की खोज की थी, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये तो वैसे ही हटा दो। सर ये भी नहीं थे, ये भी नहीं थे, तो बचा क्या था? ब्रैडशॉ। ब्रैडशॉ जो थे इन्होंने पहला स्कूटर बनाया हुआ था। ठीक है, बहुत अच्छी बात। चलो बच्चे अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। How is humidity measured? आर्द्रता को किसके द्वारा मापा जाता है? ह्यूमिडिटी को किसके द्वारा मेजरमेंट किया जाता है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में छापो आप लोग भाई। योगेश, सूर्या, राजवीर, विशाल, मधु, प्रिया। ठीक है, बहुत बढ़िया। एटीएस, ओके, चलो जल्दी से बताओ बेटा। Bablu Ataria, Yogesh Patidar, option A, B, C और डी। हेक्टोमीटर, लैक्टोमीटर, हाइग्रोमीटर और हाइड्रोमीटर, चारों के आपको बताना है। हाँ जी, चलो फटाफट से बताओ कि आपसे पूछा क्या गया है, आर्द्रता को किसके द्वारा मापा जाता है। और हेक्टोमीटर की बात करें कि बच्चे हेक्टोमीटर के द्वारा क्या मापा जाता है, तो अभी मैंने बताया था कि लेंथ की जो मेजरिंग होती है, यानी जो लेंथ को मेजर किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है, हेक्टोमीटर के द्वारा। हटा दो। लैक्टोमीटर के पूछे तो आपको बता देना है density of milk, density of milk, density of milk का मतलब होता है दूध की घनत्वता, दूध में कितना पानी है वो किसके द्वारा, लैक्टोमीटर के द्वारा। हाइड्रोमीटर की बात करें तो ये क्या होता है, density per specific gravity of liquid, क्या हो जाएगा, ये मापा जाता है किसके लिए, डेंसिटी पर, देखो लिखते जाना, density per specific gravity of liquid, specific gravity of liquid. तो बेटा ये भी ऑप्शन से क्या कर दो, गायब कर दो, हटा दो। तो बचा क्या था? हाइग्रोमीटर। क्या बचा था? हाइग्रोमीटर, यानी कि ठीक ऑप्शन नंबर सी। हाँ अब आए ना, देखो ऑप्शन नंबर सी एकदम परफेक्ट थे। तो चलो बिना सोचे समझे इसका आंसर बताना मुझे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। Who was the discovered of neutron? Neutron की खोज किसने की थी? पहला है चैडविक, दूसरा है न्यूटन, तीसरा है रदरफोर्ड, चौथा है हेनरी। हाँ चारों साइंटिस्टों के आपको नाम पता होना चाहिए। जल्दी से बताओ। अभी मैंने कुछ समय पहले, कुछ ही चंद सेकंड पहले बताया था कि न्यूट्रॉन की खोज करता किसने की थी या खोज किसने की थी, न्यूट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? क्या बोला था बेटा? Option number A, very good. कौन बोला था? चैडविक साहब। तो चैडविक साहब ने किसकी डिस्कवरी की थी? न्यूट्रॉन की डिस्कवरी की थी। न्यूटन का तो आपको पता है ग्रेविटी का सिद्धांत दिया था, गुरुत्वाकर्षण बल का सिद्धांत देने वाला कौन था? न्यूटन था, हटा दो। बेटा रदरफोर्ड, दो रदरफोर्ड हैं, देखो बार बार कंफ्यूज मत होना कि सर रदरफोर्ड दो कौन कौन से, हमने तो एक ही पढ़ा है, तो दो कौन कौन से हो जाते हैं। एक अर्नेस्ट रदरफोर्ड होते हैं, देखो रदरफोर्ड कितने हैं? दो। एक होते हैं बेटा अर्नेस्ट, अर्नेस्ट, अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने बेटा दो चीजों की खोज की थी। एक तो बेटा अल्फा रेस की खोज की थी, अल्फा रेस की खोज की थी, और एक बेटा बीटा रेस की खोज की थी। तो आप दोनों में से आप जो भी मान लो, एक होते हैं डैनियल, एक होते हैं डैनियल, डैनियल रदरफोर्ड, और डैनियल रदरफोर्ड में नाइट्रोजन की खोज कर ली थी। अब जो भी रदरफोर्ड की बात कर ले आप समझ जाना। हाँ जी, देखो रदरफोर्ड कितने हैं? दो रदरफोर्ड हैं, एक है अर्नेस्ट रदरफोर्ड और दूसरे हैं डैनियल रदरफोर्ड। तो अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने डिस्कवरी की थी अल्फा और बीटा रेज की, और अगर डैनियल रदरफोर्ड की बात करें तो दैट इज कॉल्ड नाइट्रोजन की डिस्कवरी करने वाला था। ओके चलें, अब देखो नीचे आ जाओ हेनरी। तो हेनरी कैवेंडिश ने बच्चे हाइड्रोजन की खोज की थी। हेनरी कैवेंडिश ने किसकी खोज की थी? हाइड्रोजन की। हेनरी कैवेंडिश आपने नाम सुना होगा, इन्होंने ही किसकी खोज की थी? हाइड्रोजन की खोज की थी। तो हो गए ना चारों वैज्ञानिकों का काम। सर राहुल सर की क्लास कब से लगेगी? राहुल सर की क्लास बहुत जल्दी कोशिश करेंगे बेटा कि बहुत जल्दी हो जाए। हाँ जी, कुछ चीजें आगे पीछे हो जाती हैं यार, इतना तो थोड़ा बहुत समझा करो। अगला है which is the most abundant element in the earth crust. Earth crust में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली धातु कौन सी है? हाँ जी बेटा, अच्छा एलिमेंट पूछा गया, धातु नहीं तत्व पूछा गया है। तो बताओ भूपर्पटी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? नाइट्रोजन है, हीलियम है, ऑक्सीजन है या कार्बन डाइऑक्साइड है? या बेटा कार्बन डाइऑक्साइड है। फटाफट से बता दो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन छियालीस परसेंट, यूपीपी, एटीएस, सही है, बहुत जबरदस्त। <laughs> ठीक है, बिल्कुल सही है। तो अब मुझे अब लगे हाथ बता दो बेटा, यूनिवर्स में सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व, यूनिवर्स में सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व आप लिखोगे बेटा हाइड्रोजन। कौन सा होता है? हाइड्रोजन। बोलो सही है कि गलत? अब मैंने ये जो चीज लिखी है सही लिखी है कि गलत लिखी है? बॉडी में पूछा जाए या अर्थ क्रस्ट में पूछा जाए, हमारे शरीर में सर्वाधिक तत्व पूछे या फिर अर्थ क्रस्ट यानी भूपर्पटी में बेटा सर्वाधिक पूछे, तो इन दोनों का आंसर है ऑक्सीजन। इन दोनों का क्या है आंसर? ऑक्सीजन। अगर पूछे कि बेटा अर्थ क्रस्ट में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली मेटल, अगर धातु के बारे में बात करें कि मेटल सबसे ज्यादा कौन सी होती है, तो पहले एल्यूमिनियम और दूसरे नंबर पे आयरन। धातु की बात करें तो पहले नंबर पे एल्यूमिनियम, दूसरे नंबर पे आयरन आपको लेके चलना है। ये वो क्वेश्चन है जो बिल्कुल डेली लाइफ के हैं, बेसिक से क्वेश्चन है। आप छठवीं सातवीं क्लास में भी अगर ठीक ठाक पढ़ोगे तो आपको मिल जाएंगे। हीलियम को तो आपको पता ही है कि ये कहाँ पर होती है, सन की बाहरी परत पे होती है, सूरज की बाहरी परत पर लगभग कितना परसेंट होती है? पच्चीस परसेंट। और बेटा हीलियम के बारे में सबसे हल्की अक्रिय गैस, सबसे हल्की अक्रिय गैस मानी जाती है, या नॉन रिएक्टिव गैस, या फिर जीरो वैलेंट गैस, या फिर नोबल गैस, आप कुछ भी याद रख लो, ठीक है। अर्थ क्रस्ट की बात करूं बेटा, यूनिवर्स की बात नहीं कर रहा हूं कुंदन। चले फिर नेक्स्ट। ओके चलो भाई बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन बताओ फिर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। बल्ब में नियॉन होती है, आर्गन होती है। <laughs> हाँ बढ़िया है। चलो बताओ अगले क्वेश्चन का आंसर क्या लिखा है। Which is the gas found in largest quantity on the sun. सूर्य पर सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस कौन सी है? अभी तो बताया था भाई, कौन सी होती है? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन कितने परसेंट भाई साहब? Twenty sorry seventy five percent. बाकी के बची हुए ट्वेंटी फाइव परसेंट में हीलियम होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है बेटा। तो इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन। अच्छा नाइट्रोजन का देखो ध्यान से, नाइट्रोजन का एक डेली लाइफ में एक उपयोग है। नाइट्रोजन का उपयोग जो भी फोर व्हीलर, अभी नई जनरेशन की फोर व्हीलर आ रही है उसके टायरों में भरी जाती है। एरोप्लेन के टायर में सीजन बाय सीजन किसको भरा जाता है? नाइट्रोजन को भरा जाता है। और साथ में ये भी याद रखना है कि चिप्स के पैकेट में नाइट्रोजन गैस भरी जाती है ताकि रेंसिडिटी प्रोसेस को खत्म किया जा सके या कम किया जा सके। अब दूसरी भाषा में ऐसे समझ लो कि चिप्स के पैकेट में नाइट्रोजन इसीलिए ही भरी जाती है ताकि चिप्स खराब ना हो, काली ना पड़ जाए। ओके, टोटल पूछा जाएगा कितने परसेंट? अठहत्तर परसेंट, आपको भी ये पता है। चलो भाई बहुत अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, what is the unit for measuring the amplitude of a sound? ध्वनि के आयाम को मापने की इकाई क्या होती है? डेसिबल होती है, कूलम्ब होती है, हम होती है या साइकिल्स होती है यानी चक्र होती है। तो डीबी तो बचपन से पढ़ते आए हैं, डीबी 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 डीबी। अच्छा, कल अपन ने एक चीज थोड़ा सा गलत बोल दी थी, हर्ट्स की जगह अपने को डीबी बोलना था। 45 से 55 डीबी की ध्वनि अपने लिए ऑडिबल होती है, और अगर आप हर्ट्स के अनुसार देखोगे तो 20 से लेकर 20,000 तक हर्ट्स की ध्वनि आप सुन सकते हो, ठीक है। अवश्रव्य, पराश्रव्य या श्रव्य ध्वनियां आपने नाम सुना होगा ना, तो उसको अपन को डीबी बोलना था, कोई दिक्कत नहीं, इतना थोड़ा सा मैनेज कर लेते हो, समझते हो चीजें छोटी छोटी, आपको एक एक करके पढ़ा चुका हूं मैं सभी। तो मुझे ये बता दो भैया, फिर कूलम किसकी इकाई है? कूलम किसकी इकाई है? तो आवेश का एसआई मात्रक है। किसका बेटा? आवेश का एसआई मात्रक। तो आवेश का एसआई मात्रक पूछा जाता है तो वो कौन सा होता है? कूलम होता है। और ये ऐसा कुछ होता नहीं है तो हटा देते हैं। तो बचा क्या था? हाँ जी, चलो अगला question, question number 16, nautical miles is a unit of distance used in. समुद्री मील दूरी की एक इकाई है जिसका प्रयोग किया जाता है। फटाफट से बताना जरा कि जो समुद्री इकाई होती है, हाँ जी, समुद्री मील जो होती है दूरी की एक इकाई होती है, सही बात है, जिसका उपयोग किस लिए किया जाता है? नेविगेशन के लिए, रोड माइल के लिए, एस्ट्रोनॉमी के लिए या measuring the boundary of a nation, of a nation. फटाफट से बता दो बच्चे, एकदम सिंपल से क्वेश्चन है, ये तो सबको पता है, बट आर्मी में पूछता भी ऐसे ही है, एकदम फैक्ट पूछता है, वन लाइनर ही पूछता है, एकदम फैक्ट और वन लाइनर ही पूछता है, सबको पता है, नेविगेशन के लिए, सही बात है। अब सुनो बेटा, ऐसा क्यों होता है, ध्यान से सुनना। कभी ऐसा बोला जाता है ना कि जैसे अगर हम लोग रोड में चल रहे हैं ट्रांसपोर्ट के साधन में, तो अगर हम बाइक से चल रहे हैं और हमको राइट मुड़ना है या लेफ्ट मुड़ना है तो रास्ता बने हैं डेफिनेटली। लेकिन जब आप पानी में चलते हो तो पानी में तो रास्ता नहीं बना है, तो आपको कैसे पता है कि हमें अमेरिका जाना है तो हमको किधर से जाना है, हमको जर्मनी जाना है तो हमको किधर से जाना है, या हमको किसी अन्य कंट्रीज में जाना है तो किधर से जाना है। तब उस दौरान नेविगेशन का यूज किया जाता है और उसको किसमें मापते हैं, नॉटिकल माइल्स में मापते हैं, ठीक। हाँ जी, बहुत बढ़िया। चलो अगला क्वेश्चन आ जाओ, Richter scale is used for measuring. देखो यूनिट से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं भैया, और ये सारे पीवाईक्यूज हैं। रिएक्टर स्केल किसके लिए यूज किया जाता है बताना जरा फटाफट से। डेंसिटी ऑफ लिक्विड, तरल का घनत्व मापने के लिए, इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक, भूकंप की तीव्रता मापने के लिए, वेलोसिटी ऑफ विंड, हवा का वेग मापने के लिए, और ह्यूमिडिटी ऑफ एयर यानी कि हवा की नमी मापने के लिए। तो जल्दी से बताना बच्चे इसका आंसर क्या हो जाएगा। B B B B B B, intensity of earthquake, बिल्कुल सही बात है। यानी भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है दोस्त? रिएक्टर स्केल का उपयोग किया जाता है। देखो कहीं पर अगर भूकंप आता है ना, तो न्यूज़पेपर में तुमने पढ़ा होगा फलाने फलानी जगह पर इतने रिएक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता को मापा गया है। हाँ जी, क्लियर है? चलो बहुत अच्छी बात है। अगर डेंसिटी ऑफ लिक्विड की बात करें तो भैया ये क्या है, लैक्टोमीटर के द्वारा मापा जाता है, या दूध में पानी की मात्रा वही है चीज। चले नेक्स्ट, अगला है the instruments used in aircraft to measure the altitude above a fix level. वायुयानों में एक निश्चित स्तर से ऊपर की ऊंचाई मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण है। हाँ जी, देखो एक निश्चित ऊंचाई तक, जिसको हम बोलते हैं रडार सिस्टम, जब रडार से ऊपर जा रहे हैं हम लोग तो भैया उसकी ऊंचाई मापने के लिए हम कौन से उपकरण का उपयोग करेंगे? आमीटर का, ऑडियोमीटर का, एनीमोमीटर का या अल्टीमीटर का? थोड़ा सा ध्यानपूर्वक, ध्यानपूर्वक बेटा, जल्दबाजी में आंसर क्या होगा, हमेशा गलत ही होता है। डी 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 बिल्कुल सही है, अल्टीमीटर का उपयोग किया जाता है। सही है दोस्त, बिल्कुल परफेक्ट आंसर था और आज के क्वेश्चन बिल्कुल सही बन रहे हैं। सर अमीटर का क्या होता है, करंट मापने के लिए, है ना, करंट यानी विद्युत मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, आमीटर का उपयोग किया जाता है। और आमीटर आपने देखा भी होगा। <laughs> चलो अच्छा, ये ऑडियोमीटर क्या होता है, एबिलिटी टू पर्सन्स हियरिंग, आदमी कितना सुन पा रहा है कितना नहीं सुन पा रहा है, उसका जो मापन होता है किसके द्वारा, ऑडियोमीटर के द्वारा। सर एनिमोमीटर के द्वारा देखो विंड की एक तो स्पीड और विंड का प्रेशर, ये मापने के लिए एनिमोमीटर का उपयोग किया जाता है। परफेक्ट है, चले नेक्स्ट, फिर से मैं बता दूं, अमीटर का उपयोग करंट की दिशा मापने के लिए, करंट कितना फ्लो हो रहा है वो मापने के लिए। ऑडियोमीटर क्या होता है, पर्सन कितना सुन सकता है, कितना ऊंचा सुनता है, कितना नहीं सुनता, वो मापने के लिए। और अगर बेटा एनिमोमीटर की बात करें तो एनिमोमीटर का उपयोग जल्दी से बताओ, या तो विंड की स्पीड या विंड का प्रेशर मापने के लिए एनिमोमीटर का उपयोग किया जाता है। और अल्टीमीटर का उपयोग किस लिए, वायुयान में एक निश्चित स्तर से ऊपर की जो दूरी है वो मापने के लिए उपयोग किया जाता है। ठीक है, जय हिंद बेटा टीना। अगला क्वेश्चन देखो, what is the full form of LED? LED का फुल फॉर्म क्या है, फटाफट से बता दो भाई। प्रकाश उत्सर्जन डायोड, लिटमस उत्सर्जन डायोड, प्रकाश उत्सर्जन डायोड या प्रकाश उत्सर्जक डायोड। देख लो भाई, बहुत प्यार से क्वेश्चन दिया गया, एकदम सिंपल। एलईडी बार बार चिल्ला रहते रहते हैं एलईडी एलईडी एलईडी, लेकिन एलईडी का फुल फॉर्म तो बता दो भाई साहब क्या होता है। <laughs> लाइट एमिसिंग, हाँ जी, एमिशन होता है कि एमिटिंग होता है, जल्दी से बताओ भाई।
अच्छा कुछ बच्चे लगा रहे हैं सर ए, ए, ए सारे, बट जिन्होंने ए लगाया है ना, यकीन मानो इमिटिंग होता है बेटा, इमिशन तो नहीं होता, हटा दो। हाँ जी, इसमें लिटमस नहीं होता, इसमें भी इमिशन है, हटा देते हैं। तो बचा क्या था, लाइट एमिटिंग डायोड, यानी कि ठीक ऑप्शन नंबर डी। अरे कौन सा होता है, ऑप्शन नंबर डी होता है भाई। चलो अगला आ जाओ भाई। In sonar we use, sonar में हम प्रयोग करते हैं ultrasonic, infrasonic, radio wave, audible wave. देखो बेटा इनको बोला जाता है श्रव्य ध्वनि, श्रव्य ध्वनि। इसको बोला जाता है बेटा पराश्रव्य ध्वनि, पराश्रव्य ध्वनि। और इसको बोलेंगे बेटा अवश्रव्य ध्वनि, अवश्रव्य ध्वनि। आप बता दो भाई, जल्दी से बता दो। मैंने तीनों के और छोटे-छोटे हिंदी नाम लिख दिए हैं और हो सकता हो कि ये चीजें तुम्हें याद भी हो पहले से। D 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 D. अरे बेटा श्रव्य ध्वनि तो कितनी होती है, 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक की जो ध्वनि होती है ये होती है कौन सी बेटा, श्रव्य ध्वनि। तो ये तो उपयोग नहीं किया जाता सोनार में। सोनार सिस्टम क्या है अभी बताता हूँ। आगे आ जाओ, रेडियो वेव तो भैया मोबाइल में, रेडियो में, एफएम में, इनमें उपयोग किया जाता है। मिलिट्री एक्सरसाइज ऑपरेशंस में भी इनका उपयोग किया जाता है। आगे इंफ्रासोनिक जो अवश्रव्य होती है बेटा, इनमें क्या होता है, 20 हर्ट्ज से कम की ध्वनि, से कम की ध्वनि, तो भैया इसका भी उपयोग नहीं होता। तो होता किसका है, अल्ट्रासोनिक का। अल्ट्रासोनिक वेव्स क्या है तो बता देना, जिसमें 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा की क्या हो, ध्वनि हो। अब होता क्या है कि जो सोनार होता है इसका फुल फॉर्म होता है sound navigation and ranging. Sound navigation and ranging क्या काम होता है कि जो भी पनडुब्बियां चली जा रही हैं तो पनडुब्बियों को कैसे पता होगा कि आगे पहाड़ है, पर्वत है या कोई और आगे चट्टान वगैरह है, तो उसमें टकरा ना जाए, उसके लिए क्या करती हैं वो ये वाली तरंगें छोड़ेंगी, अल्ट्रासोनिक वेव्स छोड़ेगी। अल्ट्रासोनिक जो छोड़ती है वेव्स, वो ज-, अगर पास में कोई पहाड़ होगा तो टकरा के जितना जल्दी वापस आ जाती है उतना पास में कोई ना कोई ऑब्जेक्ट होता है, तो फिर क्या करते हैं, दिशा को मोड़ा जाता है। क्लियर है भाई? हाँ, चमगादड़ का भी अगर बात करें तो चमगादड़ भी सेम कैटेगरी को ही फॉलो करता है। इसको रिलीज करेगा और देखेगा कि भैया वो स-, जैसे ही वेव्स अगर जितने जल्दी टकरा के वापस आगे समझ जाता है कि सामने कोई ऑब्जेक्ट है, तो वो अपना रास्ता को क्या कर लेता है, टर्न।
चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, बहुत प्यारा जबरदस्त आंसर बताओ भाई। The change in the direction of a wave passing from one medium to another medium is termed as। एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने वाली तरंग की दिशा में परिवर्तन को क्या कहा जाता है? अब इस क्वेश्चन को इतना ज्यादा घुमा के पूछने की कोई दिक्कत ही नहीं थी, वो सीधा सीधा बोल देता कि जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उस घटना को क्या कहा जाता है। और ये कल भी अपन ने देखा था कि कोई भी रेरर मीडियम से डेंसर मीडियम में प्रकाश किरण जा रही थी तो वो नॉर्मल की तरफ हल्का सा झुक रही थी। आप हिंदी में बोलोगे तो विरल माध्यम से जब सघन माध्यम में कोई भी प्रकाश किरण गुजरती है तो वो अभिलंब की तरफ झुक जाती है, जिसको कहा जाता है, जल्दी से बोलो, रिफ्रैक्शन। क्या कहा जाता है? रिफ्रैक्शन, यानी कि ठीक अपवर्तन कहा जाता है। सही है। और इसका देखो डेली लाइफ में एग्जांपल बताता हूं। कभी आप ऐसे लोहे की छड़ को ना बाल्टी में डालना, किसमें? बाल्टी में। बाल्टी में देखना ऐसे मुड़ी हुई दिखाई देती है, मुड़ी हुई दिखाई देती है। अब हम लोग अगर फिशिंग करने जाएं, मछली पकड़ने के लिए जाएं और डंडे से मछली ऐसे मारे फेंक के, तो हमें जहां मछली दिखाई देती है हम वहीं मारते हैं, हम कभी मछली नहीं मार पाते। लेकिन जो मछली मारने में एक्सपर्ट होते हैं, फिशिंग करने वाले जो पर्सन्स होते हैं, वो मछली की आंख के साइड क्या निशाना नहीं लगाते, वो हल्का सा अगल बगल में निशाना लगाते, क्योंकि उन्हें पता है कि मछली इधर नहीं, एक्चुअली में इधर है। ये सब किसके कारण दिख रहा था? रिफ्रैक्शन के कारण दिख रहा था। सही है, सही है बेटा। सूर्या, यश, रामकरण, प्रिया, सतीश, साइको फौजी, पढ़ ले बेटा दीवाराज। हाँ जी, अभी समय है, पढ़ ले बेटा। चलो अगला क्वेश्चन। अच्छा मिरेज क्या होता है? देखो मिरेज, मृग तृष्णा बताता हूँ ये कब बनता है। कभी कभी क्वेश्चन बना लेता है कि मिरेज कब बनता है, तो आप बताओगे कि जैसे अब गर्मी आ रही है, गर्मी में कभी रोड में देखना सामने आपको ऐसे नजर प्रतीत होगा कि सामने पानी भरा हुआ है बीच रोड में, बट ऐसा होता नहीं है। उसी जो दिख रहा है डिजर्ट में जो बनता है उसी को बोला जाता है मिरेज। <laughs> चलो अगला क्वेश्चन आ जाओ, क्या लिखा है? A full length of the image of a distant tall building can be seen using। किसी दूर की ऊंची इमारत की छवि की पूरी लंबाई को खाली स्थान का उपयोग करके देखा जा सकता है। अगर एक बड़ी बिल्डिंग है बेटा, और बड़ी बिल्डिंग को अगर आपको पूरा आपका पूरा देखना है तो आप किसके द्वारा बेटा देखोगे?
एक कॉन्वेक्स मिरर के द्वारा, आप प्लेन मिरर के द्वारा, या कॉनकेव मिरर के द्वारा, या इनमें से कोई भी नहीं। जल्दी से बताओ। और ये मैंने कल भी बोला था कि सपोज मान लीजिए कि ये पूरा का पूरा इतना बड़ा डिजिटल बोर्ड है और इतनी बड़ी मेरी आंख तो नहीं है, मेरी आंख तो छोटी सी है, तो छोटे ऑब्जेक्ट को बड़ा करके दिखाने का काम जो होता है ना, या बड़े ऑब्जेक्ट को छोटा करके दिखाने का जो काम होता है वो किसका होता है? मिरर का होता है। लेकिन कौन से मिरर का? तो सोचो कि जो डॉक्टर होता है ना, दांतों वाला डॉक्टर, दांतों वाला डॉक्टर एक लेंस का उपयोग करता है, एक किसका? लेंस का, और वो इधर पर लेंस को डालेगा और अगर कैविटी लगी होगी तो वो कैविटी बड़ी होके दिखाई देती है उस लेंस में, उसको बोला जाता है कॉनकेव। और बड़े इमेज को छोटा करके दिखाने का काम करता है कॉन्वेक्स। और कॉन्वेक्स कहां पर है? ऑप्शन नंबर ए में। कहां पर था बेटा? ऑप्शन नंबर ए में। सही है। हाँ, गाड़ी के शीशे में भी बिल्कुल आपने सही कहा कि गाड़ी के शीशे में क्यों उपयोग होता है, क्योंकि पीछे से मान लो भारी भरकम ट्रक चला आ रहा है तो उस पूरे ट्रक की इमेज आपके साइड वाले मिरर में दिखाई दे। ओके, बहुत अच्छी बात है। चलो भाई अगला क्वेश्चन आ जाओ, question number 23, which statement is true for the refraction, sorry reflection of light. प्रकाश के परावर्तन के लिए कौन सा कथन सही है? हाँ जी, रिफ्लेक्शन की बात कर रहा है, नॉट अ रिफ्रैक्शन। ये किसकी बात कर रहा है? परावर्तन की बात कर रहा हूँ। परावर्तन का एक मोटा मोटा मैं आपको डेमो दे देता हूँ बेटा, ये है परावर्तन, ये देखो ray of incident, ray of reflected, और बीच में नॉर्मल होता है। ये वाला आपने कल भी पढ़ा था। अब मुझे बताओ इन इसके बारे में कौन सा कथन सत्य है? पहला, आपतन और परावर्तन कोण बराबर होता है, क्या ये बात सही है? क्या ये बात सही है कि सर जो एंगल ऑफ इंसिडेंट होता है, यानी कि ये है आपतित किरण, ये है परावर्तित किरण, बीच में क्या डाला जाता है? अभिलंब डाला जाता है। तो बेटा ये है आपतन कोण और ये है परावर्तन कोण, क्या ये दोनों सेम होते हैं? हाँ जी सर, बिल्कुल सेम होते हैं। कैसे होते हैं बेटा? बिल्कुल सेम होते हैं। क्यों ऐसा बोला जाता है? क्योंकि बेटा ये जो होता है ये 90 का है तो ये 45 का है और ये भी 45 का है। सही है कि नहीं? दोनों एंगल बराबर होते हैं, तो पहला ही स्टेटमेंट सही है, आगे जाने की क्या जरूरत थी? बिल्कुल नहीं थी। जहां आंसर मिले वहां से निकल लो आगे। चलो अगला क्वेश्चन बताओ भाई। लो, समतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होती है? अगर सही मायने में फिजिक्स पढ़ा होगा ना मिरर, तभी आंसर लगा पाओगे इसका। जल्दी से बताओ भाई। Zero, infinite, 25 centimetre, minus 25 centimetre. जल्दी से बताओ बेटा, समतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होती है? Focal length of plane mirror पूछा गया है। प्लेन मिरर की फोकल लेंथ कितनी होती है? Option number B, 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 infinite. देखो कितने, एक ये है प्लेन मिरर, आप ऐसे समझ लो कि एक प्लेन मिरर ये है, एक प्लेन मिरर ये। अगर कोई व्यक्ति इधर खड़ा हुआ है तो वो इसमें इमेज देखेगा तो पीछे दिखाई देगी, इस इमेज की यहाँ, इसकी इधर, इसकी इधर, पता ही नहीं चलता कितनी इमेज बन रही है। That is called infinite, that is called infinite. हमें पता ही, हम बता ही नहीं सकते, अनगिनत, अनंत। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन आ जाओ। The most abundant enzyme in the living world. भाई फिजिक्स में ये क्वेश्चन कहां से आ गया? चलो कोई दिक्कत नहीं, ये तो सही मायने में बायोलॉजी का क्वेश्चन है भाई। The most abundant enzyme in the living world, सजीव जगत में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा है? पहला है रोविस्को, दूसरा है डीएनए, तीसरा है इन्वर्टेज और चौथा है बच्चे जाइमेज। बताओ जरा <laughs> कौन सा हो जाएगा? सर फिजिक्स कभी नहीं पढ़ा भैया, कॉमर्स स्ट्रीम वाले हम उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए पांच प्रश्न आए हैं। चलो बढ़िया है, लेकिन आप जिस हिसाब से आंसर दे रहे हो ना, बहुत अच्छी फिजिक्स है। अभी कुछ समय के लिए तो आप ये मान के चल सकते हैं कि आर्मी के लेवल की तो आपकी फिजिक्स ठीक है। ओके चलो देखो यहाँ फंस गए बेटा तुम। टोटल उसने बात किसकी की थी? इसने बात की थी लिविंग वर्ल्ड की। बेटा लिविंग वर्ल्ड में अगर सबसे ज्यादा कोई एंजाइम है तो रुबिस्को है। और अगर इसके बारे में पढ़ना हो ना तो कभी आप ना प्रकाश संश्लेषण पढ़िएगा डिटेल से, नीट वाला, उसमें रुबिस्को एंजाइम का बार बार जिक्र किया जाता है। तो क्या लगाओगे? रुबिस्को लगाओगे। डीएनए तो आपको पता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होता है, ये भी हटा देते। आगे इन्वर्टेज एंजाइम देखो क्या काम कर रहा है। आपने कार्बोहाइड्रेट पढ़ा होगा, कार्बोहाइड्रेट में बेटा मैंने आपको डाइसैकेराइड के एग्जांपल बताए थे, माल्टोज, लैक्टोज, सुक्रोज। तो ये सुक्रोज को, ये क्या सुक्रोज शुगर को किसमें कन्वर्ट कर देता है? ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज में। ग्लूकोज और सुक्रोज है, सुक्रोज को ग्लूकोज और फ्रक्टोज में तोड़ने का काम करेगा इन्वर्टेज। सर जाइमेज क्या काम करेगा? जाइमेज करेगा अल्कोहल बनाने का काम, सड़ाने का काम। तो ये चीज सड़ाने का काम करती है, दारू बनाने में जाइमेज एंजाइम बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हाँ जी चलें भाई, बहुत सही, जबरदस्त बच्चे। अगला आ जाओ भाई, क्या लिखा है? Who was the inventor of television? Television किसने खोजा था भाई, बताओ जल्दी से। टीवी की खोज, ये जो आपको सामने दिखाई दे रही है टीवी मान लो, इसके डिस्कवरी कौन है? जेएल बेयर्ड ने, ग्राहम बेल ने, एडिसन ने, नन ऑफ दिस। अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहे हैं तो ऑप्शन को एलिमिनेट कर दो। ऑप्शन कैसे एलिमिनेट करो? गुरुजी ने एक दो तो ऑप्शन एलिमिनेट करना बताया था। देखो कैसा, एडिसन ने तो बल्ब की खोज की थी, लाइट की खोज की थी, तो हटा देते हैं बल्ब, तो इसको हटा दो। ग्राहम बेल ने बच्चे टेलीफोन की खोज की थी, तो इसको भी हटा देते हैं। बचा क्या था? जेएल बेयर्ड साहब, इसने किसकी खोज कर दी थी? टेली, एक मिनट, हाँ टेलीविजन, इन्होंने टेलीफोन की, सही है। टे, टेलीविजन की जो डिस्कवरी है वो जेएल बेयर्ड के द्वारा की गई थी, सही है। ऑप्शन नंबर ये एकदम डेफिनेटली सही है।
<laughs> नेक्स्ट अगला क्वेश्चन दिया गया है, लेप्रोस्कोपी के साथ जुड़ा हुआ है। लेप्रोस्कोपी किसके लिए यूज किया जाता है बच्चे जरा बताओ? रडार्स के लिए, साइंस ऑफ टिश्यू के लिए, स्टडी ऑफ लेजर बीम्स के लिए, या फिर गायनोलॉजिकल ऑपरेशंस के लिए? अच्छा क्वेश्चन है, बायोलॉजी का है हालांकि ये क्वेश्चन, हालांकि बायोलॉजी का है। सर जीके की ऑनलाइन क्लास कब से रहेगी, कुंदन साहब पूछ रहे हैं। मैं एक बार महेंद्र सर से बात करता हूँ बेटा, वहीं महेंद्र सर ही पढ़ाते हैं जीके। मैं क्या क्या पढ़ाऊंगा यार, फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ, केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ, बायोलॉजी पढ़ा रहा हूँ, रीजनिंग पढ़ा रहा हूँ, अब तो मेरे से जीके जीएस भी पढ़वाओगे क्या? <laughs> हालांकि एक दो क्लास अपनी हुई है जीके जीएस की, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। देखो भैया रडार के लिए तो बिल्कुल नहीं, छोड़ दो भैया। ये क्या है, ये एक टेस्ट है। लेप्रोस्कोपी क्या है, एक टेस्ट है, और ये किसके लिए यूज किया जाता है, गायनोलॉजिकल ऑपरेशंस के लिए। ठीक है, हटा देते हैं। अच्छा मैथ पढ़ा दूं। <laughs> भैया जहां मैथ अगर खड़ी होगी ना तो मैं बगल से निकल लेता हूँ, अगर मैथ सामने खड़ी हो तो मैं बगल से निकल लेता हूँ, कोशिश करता हूँ। <laughs> हंसो मत रे, आता हूँ बेटा, कल आता हूँ, पढ़ाता हूँ, रुक जाओ। चलो बताओ मामले की, अरे यार मामले नहीं है। The fourth state of matter, पदार्थ की चौथी अवस्था, पदार्थ की चौथी अवस्था, सॉलिड लिक्विड गैस, ये तो तीन हो गई। चौथी कौन है बेटा, प्लाज्मा। अच्छा प्लाज्मा कब बनता है पता है तुमको? जल्दी से बताओ प्लाज्मा कब बनता है, और इसका एग्जाम्पल और बता देना। हाँ सन जो है ना, सूरज, प्लाज्मा का परफेक्ट एग्जाम्पल है। हाई टेम्परेचर पे बनता है। ये कब बनता है? हाई टेम्परेचर पे बनता है। ये अपने को बिल्कुल नहीं भूलना है। चलो अगला क्वेश्चन आ जाओ, क्वेश्चन नंबर 29। अलॉयज आर मिश्र धातु हैं। ध्यान से सुनना बेटा, अलॉयज बनाने की जरूरत क्यों पड़ी? अच्छी खासी मेटल थी, अच्छी खासी नॉन मेटल थी, तो अब मुझे ये बताओ अलॉयज बनाने की जरूरत पड़ी क्यों? अच्छी खासी धातुएं थी, अच्छी खासी अधातुएं थी, तो बेटा अलॉयज यानी कि मिश्र धातु बनाने की जरूरत क्यों पड़ी, क्यों मिलाना पड़ा इनको?
हाँ जी, देखो होता क्या है, अगर मैं किसी एक मेटल को उठा लूं तो मेटल को अगर मैं नीचे से टेम्परेचर देता हूं तो ये कम तापमान पे गल जाती है, वैसे ही अधातु भी कम तापमान पे गल जाती है। लेकिन जब इन दोनों को मिला के मैं मिश्र धातु बनाता हूं तो इसको गलाने के लिए मुझे टेम्परेचर अधिक चाहिए होता है, क्योंकि ये अधिक कठोर हो जाती हैं। तो जो मेल्टिंग पॉइंट होता है उसको बढ़ाने के लिए मिश्र धातुएं बनाई जाती हैं। देख लो ऑप्शन नंबर ए में क्या लिखा है, शुद्ध धातु की तुलना में कठिन होती हैं, कठोर होती हैं, harder than the impure metal. नहीं बेटा, इम्प्योर नहीं, प्योर मेटल की अपेक्षा ये कठिन होती हैं। ऑप्शन नंबर ए लगाओगे, ठीक है, सही है। हाँ जी, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला आ जाओ थर्टी वाला, खाली स्थान तापमान दिखाने के लिए थर्मोमीटर में उपयोग किया जाता है। थर्मोमीटर में तापमान मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, बता दो, बता दो भाई किसका उपयोग किया जाता है। लेड का, सीसा का? नहीं साहब, ये तो बिल्कुल ही नहीं किया जाता। ये एक ऐसी अधातु है या धातु है, क्या है भाई जिसमें करंट फ्लो नहीं होता? अच्छा बी, पारा, पारा बिल्कुल सही है भैया, पारा, पारा, ऑप्शन नंबर बी लगा देना, बी हो जाएगा। चलो question number thirty one, question number thirty one जल्दी से आंसर बताओ। बिजली का अच्छा कंडक्टर है, good conductor of electricity, electricity का गुड कंडक्टर क्या है? ग्लास, पेपर, कॉपर, वाटर। सबसे अच्छा करंट किसमें फ्लो होगा? सीधा सीधा सा मतलब है, ग्लास यानी कांच में नहीं बेटा, इसमें तो नहीं होगा, पेपर में नहीं होगा, पानी में भी हो सकता है, कॉपर में भी हो सकता है। ये दोनों तो गुड कंडक्टर हैं, बट सबसे ज्यादा किसमें हो जाएगा? कॉपर में हो जाएगा। आपको पता है सबसे ज्यादा करंट फ्लो होता है सिल्वर में, उससे कम किसमें होता है? कॉपर में होता है। तो अपने को किसको याद रखना है? सिल्वर को, फिर कॉपर, कॉपर के बाद फिर बेटा एल्यूमिनियम याद रखोगे, ठीक है। ये तीन आपको याद रखे रहना। हालांकि सोने में भी होता है, बट सोने के तार कौन लगाता है, वो तो ऑप्शन में दिखता ही नहीं है, मिलता ही नहीं है, दिखाई ही नहीं देता। चलो भाई अगले क्वेश्चन की तरफ, question number thirty two, the ozone layer in the upper part of the atmosphere protect us from. वायुमंडली के ऊपरी हिस्से में ओजोन परत हमारी रक्षा करती है, बिल्कुल करती है। किस ओजोन परत जो आपके एटमॉस्फेयर में है वो किससे रक्षा करेगी? पहला है विजुअल रेडिएशन से, दूसरा है इंफ्रारेड रेज से, तीसरा है अल्ट्रावायलेट रेज से और चौथा है कॉस्मिक रेज से। यूवी रेज, परावैग्निक किरणें किसके द्वारा? अल्ट्रा रेज के द्वारा, ठीक है। हाँ जी, चलें भाई अगले क्वेश्चन की तरफ। लो भाई अगला क्वेश्चन कहाँ है? लो खत्म। तो जल्दी से बताओ भाई कैसा रहा आज का सेशन। देखो अपन ने लगभग बत्तीस क्वेश्चन किए, अगर बत्तीस क्वेश्चन को मैं दो दो भी मान के चलूं तो लगभग चौसठ हो गए, और चौसठ क्वेश्चन आज किए हैं, लगभग पचास पचपन क्वेश्चन कल किए थे। अगर आप डेली बस क्लास को देखते बस रहो, क्वेश्चन कहीं नहीं भागेंगे, यकीन मानो। बिल्कुल इसी के अगल बगल से ही क्वेश्चन बनते हैं। ये सारे के सारे पीवाई क्यूज हैं, आपको पता चल गया होगा लेवल क्या रहता है। ओके बेटा, चलो तो बिल्कुल कल मिलेंगे अपन ठीक शाम सात बजे एक नए सेशन के साथ, और कल का सेशन रीजनिंग का होने वाला है, ठीक है। किसका सेशन होने वाला है? रीजनिंग का सेशन होने वाला है बेटा, ध्यान से सुन लेना। कल अपन पाँचों टॉपिक का, जो आर्मी के लिए पांच से छह टॉपिक इंपॉर्टेंट होते हैं, उसी के अपन क्वेश्चन रखेंगे। तो कल अपन रीजनिंग खत्म कर लेंगे। चलो मिलेंगे कल शाम सात बजे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय हिंद।